नमस्कार, मैं Smt. Prem Parihar, सहायक आचार्य, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana, और हम पढ़ रहे हैं B.COM part first paper first का टॉपिक विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन का परिचय एक बार हम देख लेते हैं कि क्या है ये विश्व व्यापार संगठन, कैसे स्थापित हुआ। 15 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को विश्व के 117 देशों ने गैट समझौते को स्वीकृति प्रदान कर विश्व व्यापार के इतिहास में एक सबसे बड़ा बहुपक्षीय व्यापार समझौता किया, जिसे हम 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को गैट का स्थान लेकर के विश्व व्यापार संगठन के रूप में जानते हैं। गैट, जिसको हम किसके बारे में जानकारी लेंगे, इसका कार्य जो था सिर्फ टैरिफ को कम करना था और विदेशी व्यापार के व्यवधानों को दूर करने तक ही इसका काम सीमित था। परंतु विश्व व्यापार संगठन के कार्य क्षेत्र में बौद्धिक संपदा अधिकार, विदेशी पूंजी निवेश उपाय, सेवाओं में व्यापार का समझौता, बाजार विस्तार, कपड़ा उद्योग एवं कृषि और संस्थागत मामलों का भी समावेश किया गया। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर का विश्व व्यापार संगठन न केवल समझौतों के क्रियान्वयन में आने वाली बाधाओं एवं समस्याओं और विवादों का निपटारा करेगा, बल्कि समझौतों की व्याख्या एवं क्रियान्वयन में तेजी से विश्व व्यापार में वृद्धि का मार्ग भी प्रशस्त करेगा। नए क्षेत्रों के समावेश से विश्व व्यापार संगठन की महत्ता या कानूनी हैसियत बढ़ गई है। इस संगठन को सदस्य देशों के अपने आंतरिक राष्ट्रीय नियमों एवं घरेलू नीतियों में परिवर्तन कराने की कानूनी बाध्यता का अधिकार मिल गया है, जबकि गैट को यह अधिकार नहीं था। विश्व व्यापार संगठन को यह कानूनी अधिकार भी है कि वह सदस्य राष्ट्रों की आर्थिक नीतियों पर निगरानी रखे जिससे कहीं समझौते के लक्ष्यों की प्राप्ति में यदि कोई बाधा उत्पन्न हो रही है तो वह उसे समाप्त कर सके। यदि कोई देश इन समझौतों के उल्लंघन में दोषी पाया जाता है तो उसे दंडित करने का अधिकार भी विश्व व्यापार संगठन को प्राप्त है। यह तो है विश्व व्यापार संगठन की स्थापना से पहले क्या दशा थी गैट के अंदर और अब क्या दशा है, उसके बारे में हम और विस्तार से आगे जानकारी लेते हैं। जब हम विश्व व्यापार संगठन की बात करते हैं तो उन्नीस में गैट की स्थापना के बाद से बहुराष्ट्रीय व्यापार प्रणाली के विकास के कारण 1 जनवरी उन्नीस को विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई। 15 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को 123 देशों के वाणिज्य मंत्रियों ने मराकेश में उरुग्वे दौर के फाइनल एक्ट पर अपने हस्ताक्षर किए थे। 1986 से उन्नीस सौ चौरानवे तक उरुग्वे दौर की बातचीत का लंबा सिलसिला चला, जिसकी परिणति विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के रूप में हुई। इस वार्ता में वस्तुओं के व्यापार से संबद्ध बहुपक्षीय नियमों एवं अनुशासन की पहुँच का काफ़ी विस्तार हुआ और सेवा एवं बौद्धिक व्यापार के क्षेत्र में बहुपक्षीय नियमों की शुरुआत हुई। उरुग्वे दौर वार्ता के कारण कृषि उत्पादों के बारे में अलग से समझौता हुआ। इसके अलावा गैट व्यवस्था में वस्त्र एवं कपड़ा उत्पादों के समन्वय के चरणबद्ध कार्यक्रम पर भी सहमति हुई। गैट द्वारा निर्धारित नियमों तथा इससे संबद्ध समझौतों का WTO के सभी सदस्यों को एकमुश्त समझौते के रूप में स्वीकार करना था। इन समझौतों की ज़िम्मेदारी एवं अधिकारों के बीच संतुलन पर विचार करने के बाद भारत सरकार ने WTO समझौते की पुष्टि की। भारत गैट तथा WTO दोनों का संस्थापक सदस्य है। WTO नियम आधारित पारदर्शी एवं प्रत्यक्ष बहुपक्षीय व्यापार अवस्था है, जो ताकतवर व्यापार भागीदार के दबाव से सदस्य देशों की रक्षा करती है। WTO नियम अन्य WTO सदस्य के बाजारों को भारत के निर्यात को राष्ट्रीय व्यवहार और अत्यधिक तरजीह वाले यानी मोस्ट फेवरेट नेशन के रूप में भेदभाव रहित व्यवस्था प्रदान करते हैं। राष्ट्रीय व्यवहार सुनिश्चित करता है कि एक बार हमारे उत्पाद अन्य WTO सदस्यों के यहाँ आयात हो गए तो उस देश के उत्पादों की तुलना में उनसे भेदभाव नहीं किया जाएगा। मोस्ट फेवरेट नेशन व्यवहार सिद्धांत यह सुनिश्चित करता है कि सदस्य देश अपनी कर व्यवस्था में ही नहीं, बल्कि अन्य नियमों, विनियमों, प्रोत्साहनों आदि के मामले में भी WTO सदस्यों के बीच भेदभाव नहीं करेंगे। यदि कोई सदस्य देश ये महसूस करता है कि अन्य व्यापार भागीदार की व्यापारिक नीतियों के कारण उसको निश्चित लाभ नहीं मिल रहा है तो वह WTO के विवाद निपटारा तंत्र यानी डिस्प्यूट सेटलमेंट मिशन के तहत मामला दायर कर सकता है। गैट की अस्थायी प्रकृति के विपरीत विश्व व्यापार संगठन एक स्थायी संगठन है। इसकी स्थापना सदस्य राष्ट्रों की संसदों द्वारा अनुमोदित एक अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हुई। आर्थिक जगत में इसकी स्थिति अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष व विश्व बैंक के तुल्य ही है, किंतु मुद्रा कोष व विश्व बैंक की भांति यह संयुक्त राष्ट्र संघ की एजेंसी नहीं है। WTO की सदस्यता एवं मुख्यालय। वर्तमान में WTO की सदस्य संख्या एक है। विश्व के लगभग 30 अन्य देश WTO के सदस्य बनने की प्रक्रिया में हैं। 19 दिसंबर 2015 को अफगानिस्तान विश्व व्यापार संगठन का एक सदस्य बना। इससे पूर्व लाइबेरिया इस निकाय का एक सदस्य था और 26 अप्रैल 2015 से सेशेल्स को विश्व व्यापार संगठन का इकसठवां सदस्य बनाया गया था। 27 जुलाई 2015 को कजाकिस्तान विश्व व्यापार संगठन का एक सदस्य बना। विश्व व्यापार संगठन से संबद्ध समितियाँ। विश्व व्यापार संगठन के कार्य संचालन हेतु अनेक महत्वपूर्ण समितियाँ हैं। सर्वाधिक महत्वपूर्ण दो समितियाँ हैं, जिसमें विवाद निवारण समिति और व्यापार नीति समीक्षा समिति। विवाद निवारण समिति का कार्य विभिन्न राष्ट्रों के विरुद्ध विश्व व्यापार संगठन के व्यापार नियमों के उल्लंघन की शिकायतों पर विचार करना है। सभी सदस्य देश इस समिति के सदस्य होते हैं, किंतु किसी शिकायत विशेष के गहन अध्ययन के लिए यह विशेषज्ञों की समिति गठित कर सकती है। इस समिति की बैठक माह में दो बार होती है। व्यापार नीति समीक्षा समिति का कार्य सदस्य राष्ट्रों की व्यापार नीति की समीक्षा करना है। सभी बड़ी व्यापारिक शक्तियों की व्यापार नीति दो वर्ष में एक बार समीक्षा की जाती है। संगठन के सभी सदस्य राष्ट्र इस समिति के सदस्य होते हैं। इन दोनों के अलावा विश्व व्यापार संगठन की अन्य महत्वपूर्ण समितियाँ भी होती हैं, जिसमें वस्तु व्यापार परिषद, सेवा व्यापार परिषद तथा बौद्धिक अधिकार संपदा के व्यापार संबंधी पहलुओं पर परिषद आदि आदि। विश्व व्यापार संगठन के उद्देश्य। विश्व व्यापार संगठन की प्रस्तावना में उसके उद्देश्यों को स्पष्ट किया गया है, जो इस प्रकार हैं। जीवन स्तर में वृद्धि करना, पूर्ण रोजगार तथा प्रभावपूर्ण मांग में वृहद स्तरीय परंतु ठोस वृद्धि करना, वस्तुओं के उत्पादन एवं व्यापार का प्रसार करना। ये सभी जो उद्देश्य हैं ऊपर वाले, ये गेट में भी थे। इनके अतिरिक्त विश्व व्यापार संगठन की प्रस्तावना में निम्नलिखित उद्देश्यों पर भी चर्चा की गई है, जिसमें सेवाओं के उत्पादन एवं व्यापार का प्रसार करना, विश्व के संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग करना। ये बात विश्व के संसाधनों के बारे में गेट में भी विश्व संसाधनों का पूर्ण उपयोग करने की बात कही गई थी। और अविरत विकास की धारणा को स्वीकार करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में जो हमारी अवधारणा है उसको स्वीकार करने का इसका अगला उद्देश्य है।
अंतिम उद्देश्य है इसका पर्यावरण का संरक्षण एवं उसकी सुरक्षा करना। विभिन्न जो इसके सदस्य हैं उनके द्वारा पर्यावरण संरक्षण के बारे में भी प्रयास किए जाएंगे और उसकी सुरक्षा के ऊपर काम किया जाएगा। विश्व व्यापार संगठन के कार्य। विश्व व्यापार संगठन के कुछ महत्वपूर्ण कार्यों का उल्लेख इस प्रकार है। विश्व व्यापार समझौतों तथा बहुपक्षीय बहुवचनीय समझौतों के कार्यान्वयन, प्रशासन एवं परिचालन हेतु सुविधाएं प्रदान करना। व्यापार एवं प्रशुल्क से संबंधित किसी भी भावी मसले पर सदस्यों के बीच विचार विमर्श हेतु एक मंच के रूप में कार्य करना। विवादों के निपटारे से संबंधित नियमों एवं प्रक्रियाओं को प्रशासित करना। व्यापार नीति प्रक्रिया से संबंधित नियमों एवं प्रावधानों को लागू करना। वैश्विक आर्थिक नीति निर्माण में अधिक सामंजस्य भाव लाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक से सहयोग करना। वैश्विक आर्थिक नीति निर्माण में अधिक सामंजस्य भाव लाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक से सहयोग करना। अंतिम है इसमें विश्व संसाधनों का अनुकूलतम प्रयोग करना। ये जो कार्य हैं इसके सभी जो सदस्य देश हैं इसके इन कार्यों के अंदर सहयोग करते हैं और इसके आधार पर ही अपने देश की नीति निर्माण करते हैं, अपने देश के विदेशी व्यापार से संबंधित नीतियों का निर्माण करते हैं, देश के अंदर कैसा व्यापार धंधा करना है, उनके ऊपर क्या लाइसेंस प्रणालियां हैं, यह भी विश्व व्यापार संगठन के इन कार्यों को ध्यान में रखते हुए निर्धारित की जाती है। अगला बिंदु है हमारा विश्व व्यापार संगठन के मंत्री स्तरीय सम्मेलन। विश्व व्यापार संगठन की सबसे बड़ी निर्णायक संस्था देश के विभिन्न देश जो हमारे सदस्य देश हैं, विभिन्न देशों के मंत्रियों का सम्मेलन है, जिसकी दो वर्ष में बैठक होना जरूरी है। यह उन सभी सदस्य देशों को एकजुट करता है जो सीमा शुल्क जैसे प्रावधानों के कारण अलग-अलग हैं। यह सम्मेलन बहुपक्षीय व्यापार समझौते के अंतर्गत किसी भी मामले पर फैसले कर सकता है। उन्नीस सौ पचानवे में स्थापना के बाद से मंत्री स्तर के ग्यारह सम्मेलन हो चुके हैं।
विश्व व्यापार संगठन का ग्यारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स में 10 से 13 दिसंबर 2017 को संपन्न हुआ था, जिसमें अर्जेंटीना के मंत्री सुसाना मालकोरा की अध्यक्षता में संपन्न इस सम्मेलन में महत्वपूर्ण मुद्दे विवादित ही बने रहे तथा कोई विशेष उपलब्धि इस सम्मेलन के नाम नहीं रही। सम्मेलन में भारतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री सुरेश प्रभु द्वारा किया गया।